जी students कैसे हैं आप and I really wish you all people are fine students आज के lecture में हम बात करने वाले हैं about biology और आज का topic होगा हमारा Muslim scientist बहुत में Muslim scientist काम कर चुके है Muslim scientist में बहुत ज़्यादा contribute किया है तो आज के lecture में हम सब Muslim scientist के बारे में बात नहीं कर सकेंगे लेकिन कुछ Muslim scientist के बारे में आज के lecture में बात करेंगे इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे आप से जाबर बिन हयान के बारे जाबर बिन हयान यह तक्रीबन आप कहलें के साथ सो इकिस में जो है आज से काफी रसा पहले गुड़ीच में यह पैदा हुआ और तकरीबन 815 में जो है इनका हिसे काफ़ हुआ हुआ तो इस A.D. A.D. means after death of अभी 2020-80 चल रहा है तो अब what was the major contribution of this scientist that is a big role and big point of pondering आप क्या लो कि ये जो है Iran में पैदा हुए और medicine जो है उन्हें Iraq में प्रैक्टिस ही और Iraq में फिर बॉर्न जो है वो इरान में हुए और Iraq में फिर इन्हों जो है medicine प्रैक्टिस की medicine प्रैक्टिस में मुराद है कि इन्होंने लोगों को द्वाईया हुए रहती उनका इलाज किया medicine के बारे में पढ़ा तो ये सब इन्हों की इराग पे हुई और इन्हों इरान इराक आपसमें दुनों के बॉर्डर मिलते हैं वन अप ग्रेटर साइंटिस जाबर भीन हयाद और इन्होंने जो है बहुत से experimental investigations chemistry में भी जो है कि यानि जाबर भीन हयाद का नाम आपको पता होगा इसके लाव आप कहलो कि इन्होंने एक्वारीगिया त्यार किया एक ऐसा लिक्विड है जो सोने को पनेंदर डिजॉब कर लेता है इसको उर्दू में आभे सुल्तानी कहते हैं आम्घा वे सुल्तानी वह लिक्विड है इसमें और दालें और वो इसम्हों willkommen कहलाएगा तो वो उन्होंने कुछ कहलें की हिचेल और नाइक्रिक एसिटेचन और टीकिन एकशम मत्स्रीं भिविकर बनाएब दा लिकिन जिसे दाइब के लिए था ग्रेड कॉंट्रिबूशन इन चेमिस्ट्री उसके बाद स्टूडेंट्स अगर हम थोड़ी सी बात आगी करें के बारे में तो उन्हें एक किताब भी लिखी और किताब जो है इन्होंने पोदों पर भी लिखी और एनिमल्स पर भी लिखी बलकि एक किताब ने लिखी बहुत सी किताब में लिखी तोroy stop नाम नहीं है लिखार है उसके बाद थरहिसे तो और हम अन्य वाहिए इक आंपर नं प्रकें चार्ट सुन आ वहांगारawn में जिकिताब कर मिर्याँनिके नाम यहां है और पहे लग Yay It is तो इस वर दर टू मेजर बुक्स रिटन बाय जाबर बिन हयान तो काफी जाबर बिन हयान के बारे में आपको बताया कि यह बहुत बॉर्ण इन एरान मैडिसन प्रक्टिस करने राप चला गया तो इसको अरे में अगले शाइन की बात करते हैं ठीक है करेश तो अगिले साइस डान की दर चले अगले साइंस डानगें हैं अब यह 7.40 में यह पहला हुए आफ्टर डैस्प फजरी साथ स्वाम और इनकी डैस्थ हुई एट ट्विंटी एट हुए ठीक है यह सो इनकाफ रखता याद रखें उसके बाद में मजीद आपसे बात करूं अब्दुल्मल का स्माई इसको कहा जाता है कि यह पहला मुक्सलिक साइजदार है जिसने एनिमल्स को डिटेल में स्टडी किया यानि कि अब्दुल्मल की स्माई ने जो है ही स्टडीड इनिमल्स डिटेल से मुराज है कि बड़ी तफसील से जानवरों के बारे में स्टडीड किया अब देखो जानवर आप और आप छोचरे हो कई जानवर तो इन्सहान जानवर नहीं है Bene Psychology ऑश एयlen जिन्दू आइस दूशन मुकलकात में है गदेगोड़े और मैं बारे स्वाइरा साम और मैं तो कहूंगा कि अब्दनमल की समाईब था, सबसे जए ज़्यों कीड़े वो गोड़े होते हैं ये जानदू होते हैं इनके बारे में बड़ी नित्फर्चा है अब्दनमल का समाईब की तो इसलिए किया लों कि इनने इक फेमस किताब भी लिखी केमल के उपर, ठीक है, केमल के उपर, अल-अबील, ठीक है, क्या किताब का नाम था, अल-अबील, उनने किताब लिखी, बुक लिखी, इसके अलावा इनों ने धोडे पर भी इक किताब लिखी अल खाइल और सुड़िंट्स इसके पाद इनों यह एक किताब और लिखी जानरों गे उपर अलवगूष यहनि किताबे याद करनी आपके अलवगूष तो यह तीन किताबे जो है आपको भी मैने थोड़ देर पहले आज़ाम रुद्रे राजमाइन किताबों के नाम बताए थे अलनबता और अलहेवान और यहां पर भी मैने आपको बताए है अलवील ठीके, अलखाईर और और अलवूश अग्वील किसके बारे में थी? और इसके लावा वो भूश एनिमल्स के बारे में लिए उसके बाद इंसानों पे लिए खलकल इंसान किताब लिए और यह जो कहलें कि बूक्स है यह तब लाचरी बोक्स यह तब थे वरा कॉन्टिकिशन है आप यहाँ तब सवाल दरश कर सकते हैं कि नेम दबुक्स विच वाउ भिटन बाई अब्दुल्मल्क असमाई इसके लाव बह सकते हैं वहत व स्ट्रबिशन व जाबर बिन हैयान बा आपको प्राइट आपको से बाग सकता है इस वही गोहएड आगी की तरफ चलें तो एक वह साइंसदान के बार में दिसक्शन के लिए यह मारा आखरी साइंसदान अगार दिसक्शन के लिए ठीक है? बू अली सीना students, बू अली सीना जो है, he was the greatest contributor of all times अब इसने क्या क्या किया इसके बारे में तो मैं आपको भी बताऊंगा लेकिन सब्सक्राइब बू अली सीना बू अली सीना की क्या contribution थी यह तो आपने बढ़ना की कुछ लाइन है लिखे हुए इतनी मुश्किल नहीं उनको भी आप study कर सकते हो सब्सक्राइब आप बात हो थी date of birth की और date of death की 1980 में जो है आप कहलो यह साहित्दान जो था वो पैदा हुआ और 1037 यानि आज से कुछ हजार साल पहले लगवग यह साहित्दान जो इसाइत पकाल कर गया यानि देखें आज से हजार साल पहले भी लोग इतना कॉंट्रिबूट कर रहे थे और आज आप लोग कुछ इतना खास कॉंट्रिबूट नहीं कह रहे हैं और आप आप भी कुछ-कुछ खास करें मैं भी कुछ कोशिश कर रहा हु उसके बाद इस साइडिस भूली सीना कि यह बोट बड़ा कॉंटेटूर्ट था फोनल मैडिसन फॉनलों अमयदिसन की बचल शो है इसको के नाम दिया ज्यात है ऩॉनलों जो विस हैं ठीक है, Abbey, Sina, और यह तुम डबल नहीं है, So Abbey Sina के नाम से जो है, बहुत से Western people, भूवधी Sina को जानते हैं, भूवधी Sina का एकटा ना हुए, Abbey Sina रखा हुए और दिरो जाएंगी यह एक Englishman था या उनी को कोई contributor था, अलागे यह गलत है, यह एक मुस्लमान साइसदान था, बरस्रीष से शाइस का तालुद था, So लिकार तो नहीं हुआ, यह कहां पैदा हुआ, कैसे पैदा हुआ, और यह Physician था, Physician क्यों आता है पका, यही बचों को पता नहीं होता, जो Physics पढ़ता है, उसको Physicist कहते है, ठीक है, और जो Physician होता है, डॉक्टर को कहते है, जो Medicine Practice का रहा हुआ है, Medicine लिखे देता है, आपको Journal check-up करता है, आपकी कोई थोड़ी को सरजनी करता है, कल अब Carriers in Biology में भी पढ़ते हैं, Physician जो है, और यह फिलीशन था, मतलब, he was a General Dr. Hakeem कहले आपस, Khabib कहले, और यह फिलॉसिफर भी था, ठीक है, को थी, फिलॉसिफर, और इसके अलावा आप कहलो, he was also known as astronomer और पोईट भी था, इसके अलावा इसके लावा इसको जो बहुत बड़ी चीज़ा आपने जाद रखनी इसने भी किताब यह थी, अल्कानून फी अल्तिव, ठीक है, अल्कानून फी अल्तिव, काफी बड़ा नाम है कि दाखवा, so that is a book he was written by Bhuali Sina, और लास्ट में इसको जो है, a Canon of Medicine B कहार राते है, founder of Medicine B कहने और, Canon of Medicine B को आप कहह सेखते हैं, वैसे है, so I hope कि Muslim scientist के बारे में आपको काफी समझ में आया होगा, so I hope कि यह वीडियो आख के लिए helpful साबित हुई होगी, so अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और इस वीडियो को दूसरे में दोस्तों के आज भी शेयर करें, ताके उनको भी Muslim science दागा के बारे में काफी कुछ पता लग सके, सब्सक्राइब के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया, थैंकियो सो मच्छ।